आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल पिसंद्यों कुमार में दोस्तों आज का जो क्लास होगा इसमें हम आपको करवाने वाले हैं सीट नमबर 5 जी हाँ इकोनोमिक्स क्लास 11 का मोस्ट इंपोर्टेंट प्रसन जो की आपके क्लास 11 के बोट इग्जाम में पूछे जा सकते हैं वैसे सारे प्रसन को दोस्तों हम लोग कर रहे हैं एक स्रीज में इसका अभी तक हम लोगों ने आपको 4 सेट उपना दिया है अभी तक आप लोग नहीं देखे हैं दोस्तों तो जा करके देख सकते हैं इसका अलग से हमने एक प्लेलिस्ट भी बना करके आपको प्रुभाइ एकतर हिर्ष्ट है उसको आप लोग जो है स्टुक्ष्ट पूरा देख लिए जा तरुक्त से टाकि एक प्रस्ण्थ आपका कंपलीट को टीक है дело कि दोशों सुरू करते हैं प्राथमिक आंकड़ा तीक है ये क्या होता है आपको बताना है दोस्तों प्राथमिक आंकड़ा क्या होता है प्रकासित आंकड़ा को बोलते हैं प्राथमिक आंकड़ा या फिर अनुसंधान करता द्वारा एक अत्रित आंकड़ा को बला जाता है option B दिया गया है अनुसंधान करता द्वारा एकरतीत आउंकड़ा को बला जाता है या फिर option C दोनों होगा मतलब कि परगासित आउंकड़ा भी है और अनुसंधान करता द्वारा एकरतीत आउंकड़ा दोनों है या फिर यहाँ पर Jura Star 3 में से कोई भी नहीं है यह आपको चार नांबर उपुसन में दिया गया है तो दोस्तों बताना है कि प्रातमीक आखडा क्या होता हैогता है यह होता है अनुसंधान करता द्वारा एकत्रित किया गया आखडा यानि कि याहाँ जो B वाला उप्शन होगा यह आपका सही हो जाएगा दोस्तों इसी तरह का प्रसल दोस्तों आपका पूछा जाएगा बोर्ड इक्जाम में और उसके लिए चार ओप्सन भी दिये जाएंगे OMR seat में आपको इसका answer देना होगा तो OMR seat में आपको ABCD जो वहाँ पे दिया रहेगा जो सही होगा उस पे आप लोग जो है वहाँ पे एक जो है आपको ball pen से वहाँ पे आपको circle करना होता है तो OMR seat आपका निर्देश वहाँ पर पहल जाएगा कैसे आपको देना है चली दोस्त तो निम्न में से किसका निर्धारन रेखा चितर के द्वारा किया जा सकता है पूछा है कि निम्न में से किसका निर्धारन रेखा चितर के द्वारा किया जा सकता है माध्यका का बहुलक का या फिर नन कोई नहीं कौन होगा इसमें से बताना है दोस्तों सही तो माध्यका य देखा चित्र के दोबारा जो है तो इसको क्या कर सकते हैं इसका निर्धारन कर सकते हैं किसका माध्य का तो माध्य यहां पर सही हो जाएगा इसके बाद दोस्तों कीवचर नमर ठड़ है जो कि है किसने कहा अर्थ सास्त धन का विग्यान है यह किसने कहा है कि जो अर्थ सास्त कहा गया है यह तो यह कहा गया है दोस्तो एडम इसमीत के द्वारा तो नाम याद रखना है दोस्तो एडम इसमीत ने कहा है अर्थसास्त्र को धन का बिग्यान कहा है दोस्तो इसका आपका यहां पर माद्य है इसका यहां पर आपका एडम इसमीत हो जाएगा और वन नमबर का तो आपका ये वला था अनुसंधान करता द्वारा एक अत्रित आंकड़ा तो ये तीनों का यहाँ पर हो चुका है दोस्तों अब हम लोग आगया बढ़ेंगे और देखेंगे क्यूचर नंबर 4 में क्या है ठीक है दोस्तों यहाँ पर आपनों देख सकते हैं क्यूचर नंबर 4 जो कि दिया गया है भारत में आर्थिक सुधारों का प्रारंब किया गया भारत में पूछा है कि आर्थिक सुधारों का प्रारंब कब किया गया 1971 में, 1991 में, या 2001 में, या 1981 में, कब किया गया यह आपको बताना है दोस्तों आर्थिक सुधारों का प्रागम कब हुआ, तो दोस्तों यह कब हुआ था, यह हुआ था आपका 1991 में, तिक है यानि कि जो बी वाला प्शन होगा, यह आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, इसके अपको बताना है । यहां पर आपका सही हो जाएगा धारणीय खेटी है इस के बाद दोस्तों कीवचन नबर रिंगों सिक्स आपका कहता है कि स्वास्ते किस प्रकार की आधारित संवचना का अंग है स्वास्ति कुछा है कि किस प्रकार की आधारित संवचना का अंग है पहला option दिया गए है ओँ है आर्थिक भी है समाजिक option सी दिया गया है ए और बी दोनों और option डी है इन में से कोई भी नहीं ना नौ दिज तो दुस्तो कीवचन नम्र 6 का इंसर जो होगा ये होगा आपका समाजिक आप थीक होता है जो कि मतलब पैसा से संबंदित है तो स्वास्त तो आपका पैसा से यहां पर संबंदित नहीं ए ठीक है ये इसलिए आपका समाजी को जाएगा ठीक है ना चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे देखते हैं किवचन नमर 7 क्या कहता है किवचन नमर 7 कहता है कि किरिसी किरियाएं किस छित्र से सम्बंदित है पूछा है कि जो क्लिसी करियाएं है ये किस चत्र से संब्धा प्लाथमीक दूइट्यक रिट्यक क्या यह तीनों से उपенное legit सभी होगा कौन होगा पताना है दोस्तों इसका एंसर तो इसका तो आप पिछला पीडियो को देखे हो येगा तो आपको जो है असानी से समझ में आ जाए प्रात्मिक क्या है दुवित्यक छेत्रक क्या है और तृत्यक क्या है तृत्यक को हम लोग सेवा छेत्रक भी बोलते हैं और दुवित्यक जो होता है ये होता है जिसमें की आपका क्या होता है जहां पर उद्योग ये सब होता है ये सब द्वीत्यक में आ जाता है उद्योग धन्दे ये सब उद्वीत्यक का है प्रात्मिक इसके बाद किवचन नमर जो एट है, यह मानुविये सादनों के बिकास के लिए आवस्यक्ता है, क्या आवस्यक्ता है? नैतिक्ता, अनुसासन, सच्चाई या फिर सिक्छा, चारों में से बताना है कि कौन सा सही हो जाएगा दोस्तों, दोस्तों यहां पे किवचन नमर एट क जो सही answer हो जाएगा ओ जाएगा आपका शिक्छा यानि की education 8 number आपकर यहांपे सही होगा इसलिए आपको टिक करना है 8 number यानि की education को 9 number परसंद की बात करेंगे जो की दिया गया है भारत की पहली ओद्योगिक निती की स्वर्स घोसित हुई बताना है दोस्तों कि भारत की जो पहली ओद्योगी की निती है ये किस वर्ष घोसित हुई थी 1929 में हुआ था या फिर 56 में या दोस्तों आपका ये उन्हेसर इक्यानदे में हुआ था या फिर 1940 में हुआ था यह चार अप्शन यहां पे दिया गया है चारों में से जो सही होगा ओ होगा आपका दिवाला अप्शन यानि कि आजादी के बाद जो है सो हरत की पहली और द्योगी हिनिती का जो घोसना हुआ था यह अजादी के जर्ष्ट बाद कब हुआ था उने सो तालिस इस वी में बस्ताना है दोस्तों कि कौन सा हो जाएगा यह ए में दिया गया है चीन यहां पे चाइना बी है इंडिया भारत और सी है यहां पूरे वर्ल्ड में जादा है और दोस्तों ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले समय में मतलब कि 5-10 साल में जो इंडिया होगा वो नमबर वन पे हो जाएगा तो यह एक चिंता का भी सह है दोस्तों अभी भी जन संख्या में जो इंडिया है यह सकेंड अस्थान पर ठीक है एक सोचनिय भी सह है और इसके लिए जो है सो पहले से ज्यादा जो है सो भी जागरुकता भी फैलाया जा रहा है और कई काजकरम भी जो है सो इस संबंध में चलाया गया है तो दोस्तों आज का जो यहां पर क्लास था इसमें जो है सो हमने 10 important जो प्रस्न था उसको complete कर लिया 10 और important प्रस्न और ओ होगा आपका state number 6 तो state number 5 आज जो है आपका यहां पर complete हो चुका है और हमने 50 महत्वपुर्ण प्रस्न complete कर लिया है दोस्तों next के क्लास में हम आपको mean, median और mode यह सर निकालना भी सिखाएंगे तो आप लोग next का जो state होगा उसको अवस्य देखिएगा बह प्रस्न होगा वह आपका mean, median, mode और standard deviation निकालना यह सभी चीज से होगा तो इसको हम आपको बताएंगे तो आप लोग अबस से जुड़िएगा थैंक यू, जय हिंट, जय भारत